हेलो एंड welcome. हम बात करने जा रहे हैं आज ऑस्ट्रेलियन टीम के अनाउंसमेंट के बाद एक ऐसे भारतीय मूल के खिलाड़ी की जिसका दूसरी बार अब ऑस्ट्रेलियन स्क्वाड में जो है वो उसको एंट्री मिली है, उसके लिए उसका नाम अनाउंस हुआ है। लेकिन जो इन सारी बातों से ऊपर की एक बात है कि कैसे उन्नीस सौ सत्तानवे में एक परिवार जो है जालंधर से निकलकर australia जाता है, खासतौर पे अगर मैं टू बी वेरी प्रिसाइज होकर बताऊं तो सिडनी जाता है, और वहां पर कैसे एक Taxi ड्राइवर जो है वो परिवार जो है अपना जो गुजर बसर करता है वो Taxi ड्राइविंग के थ्रू करता है। और उसके बाद उस परिवार का एक लड़का जिसका जन्म इक्कीसवीं शताब्दी में होता है, वो लड़का आगे जाकर ऑस्ट्रेलियन टीम को अब एक तरह से मुहाने पर खड़ा है रिप्रेजेंट करने के, australia को रिप्रेजेंट करने के। अब इसमें बहुत सारा इतिहास भी जुड़ा है, इसमें बहुत सारी आज की बातें भी जुड़ी हैं। खासतौर पे जिस खिलाड़ी का हम जिक्र कर रहे हैं उसका नाम है tanveer sangha। और ये खिलाड़ी जिस तरह से इस खिलाड़ी का अब तक का सफर रहा है, उस खिलाड़ी ने बताया है कि कैसे वो ऑस्ट्रेलियन टीम के लिए एक बड़ा हथियार हो सकता है जहां तक स्पिनर्स की हम बात करते हैं। tanveer sangha की कहानी कहां से शुरू होती है? जैसा हमने बताया, एक परिवार उन्नीस सौ सत्तानवे में जो है वो पंजाब से चला जाता है australia. अब ये लड़का जो है वो लगातार सिडनी के अलग-अलग क्रिकेट क्लब्स में खेलना शुरू करता है और उस जब क्रिकेट क्लब में ये खेलना शुरू करता है तो वहां पर उनकी मुलाकात जिस एक शख्स से होती है उनका नाम था फवाद अहमद। क्योंकि शुरुआत में आ, जो संघा की कहानी है वो एक फास्ट बॉलर की तरह ही है। आमतौर पर हम देखते हैं कई सारे ऐसे स्पिनर्स हैं जिनके किस्से शुरू ऐसे होते हैं कि जी वो तेज गेंदबाज बनना चाहते थे और उसके बाद आ, एक मौका आता है जब उन्हें कोई शख्स मिलता है या उन्हें ऐसा लगता है कि इस तरह से काम नहीं बन पाएगा तो वो अपनी गेंदबाजी में परिवर्तन करते हैं। कई बार वो परिवर्तन ऐसा होता है कि आपको एक ऐसा शख्स मिलता है जो कहता है जी फास्ट बॉलिंग आपके लिए नहीं बनी, आप स्पिन में ट्राई कीजिए। और जो tanveer sangha है उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। उनको मिलते हैं फवाद अहमद जो कि खुद australia 2013 में खेल चुके हैं। जून जुलाई के महीने में जो है उन्हें प्रॉपर सिटीजनशिप मिलती है और उसके बाद सितंबर में वो australia के लिए खेलना शुरू करते हैं। उन्होंने ओडीआईज में भी australia को रिप्रेजेंट किया है और टी ट्वेंटी क्रिकेट में भी australia को रिप्रेजेंट किया हुआ है। यहां से ये सारा का सारा सफर आगे बढ़ता है। वो उनको कहते हैं कि आपको अपनी लेग स्पिन पर काम करना चाहिए और ये आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण होने वाली है। और इसके बाद की जर्नी फिर कैसे आगे बढ़ती है कि उसके बाद वो जिस तरह से क्रिकेट खेलते हैं, उसके बाद एक मौका under 19 world cup जो कि 2020 का australia की तरफ से हाईएस्ट विकेट टेकर, छह मैचेस में 15 विकेट, दो बार फोफर्स और एक बार फाइफर भी उन्होंने लिया नाइजीरिया के अगेंस्ट जो आया था उनका। और इसके बाद फिर 2020-21 का जो है वो BBL big bash league जिसमें sydney thunders के लिए खेलते हुए उन्होंने 15 मुकाबलों में 21 विकेट लिए और यहीं से उन्होंने इंप्रेस कर दिया था सिलेक्टर्स को कि अगर आप शॉर्टेस्ट फॉर्मेट की बात कर रहे हैं, अगर आप उस तरफ किसी भावी ऑस्ट्रेलियन को देखना चाहते हैं टीम में, तो एक ऑप्शन tanveer sangha के रूप में हो सकता है। आपको याद होगा कि न्यूजीलैंड के लिए जो सीरीज हुई थी, पांच मैचों की टी टी ट्वेंटी सीरीज हुई थी जिसे 3-2 से न्यूजीलैंड ने जीता था, उस सीरीज में भी इनको जगह दी गई थी और बाकायदा उस सीरीज में हमने देखा कि कैसे स्पिनर्स अच्छा कर रहे थे, लेकिन इन्हें मौका नहीं मिला। अगर आप स्टैट्स खोल के आज भी देखेंगे तो उसमें ईश सोढी जो कि नंबर वन विकेट टेकर है, विकेट टेकर्स की टैली में सबसे ऊपर उनका नाम है, और इसके अलावा अगर आप दूसरा नाम देखेंगे तो वो एस्टन एगर का था। तो ये बता रहा था कि उस सीरीज में जो है स्पिनर्स का किस तरह से बोलबाला था। सीरीज भी बड़ी जबरदस्त हुई थी, पहले दो मैचेस जो है न्यूजीलैंड की टीम जीतती है, बाद के दो australia जीतती है और फिर डिसाइडर को न्यूजीलैंड जीत जाती है। तो ये सारी की सारी चीजें ये बताने के लिए काफी थी कि उस मैच में जो है वो स्पिनर्स का बोलबाला था, लेकिन वहां इन्हें जगह नहीं मिलती है। जबकि मेन तौर पर अगर हम देखें तो जैम्पा खेल रहे थे, जैम्पा ने पांचों मुकाबले खेले, एगर ने पांचों मुकाबले खेले। तो ये सारी की सारी चीजें। अब ये जो दल अनाउंस हुआ है तकरीबन तेईस लोगों के नाम जिसमें सामने निकल कर आ रहे हैं, उसमें भी अगर आप देखें तो लेग स्पिनर्स के बहुत तीन से चार लेग स्पिनर्स, उसमें अगर आप देखें तो डार्सी शॉर्ट का नाम है, उसमें स्विप्सन का नाम है, उसमें adam zampa का नाम है, उसमें संगा का नाम है। इसके अलावा आप देखो कि एस्टन एगर का नाम भी उसमें है, ग्लेन मैक्सवेल बॉल कर लेते हैं, हमने देखा था न्यूजीलैंड वाली सीरीज में कि उन्होंने भी बीच बीच में चिप इन किया था। तो काफी सारे स्पिन के ऑप्शंस हैं वहां पर। अब देखना वही दिलचस्प होगा कि इनको मौका मिलता है या नहीं। अब आते हैं ये जो लगातार एक बात ये भी चल रही है कि भाई उनसे पहले क्या कभी ऐसा हुआ है। तो अगर इतिहास में अगर आप देखेंगे तो वैसे तो चार नाम सामने निकल कर आते हैं जो कि इंडिया बॉर्न या इंडिया जिनकी कहीं ना कहीं जड़ें जो हैं वो भारत से जुड़ी हुई हैं और उसके बाद वो जो है australia के लिए खेले। इसमें एक नाम गुरिंदर संधू का आता है जो कि 2015 में australia को रिप्रेजेंट कर चुके हैं। वो पूरी तरीके से जो हम कहें कि भारतीय मूल के थे। इसके अलावा एक ब्रिन्सबी कूपर का नाम सामने निकल कर आता है जिनका भारत में जन्म हुआ, और एक स्टुअर्ट क्लार्क का नाम सामने निकल कर आता है जिनका भारत में जन्म हुआ और उन्होंने आगे चलकर australia के लिए खेला। हालांकि अगर आप भारतीय मूल की बात करें तो उसमें ये दो नाम ही सामने निकल कर आते हैं, गुरिंदर संधू और अब tanveer sangha. तो अब आने वाले समय में देखा जरूर ये जाएगा कि किस तरह से ये खिलाड़ी जो है वो कब australia की जर्सी जो है उसे पहनता है और कब जो है फाइनल इलेवन में जगह बनाता है, क्योंकि न्यूजीलैंड दौरे में भी जो है स्क्वाड में तो चुना गया था, उसमें भी हमने देखा कि वहां पर भी एक मौका बन सकता था लेकिन मिला नहीं, मौका नहीं मिला प्लेइंग इलेवन में। यहां पर भी एक और चांस है, लेकिन जैसा हमने कहा कि स्पिनर्स की भरमार है अगर आप इस स्क्वाड में देखें, और तीन से चार ऑप्शंस लेग स्पिनर्स के अकेले इसी स्क्वाड में दिख रहे हैं, तो क्या उन्हें मौका मिलेगा ये भी देखना बहुत दिलचस्प होगा। और अभी अभी जो मैं देख रहा था कि भाई न्यू साउथ वेल्स ने भी जो अपनी कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट इस बार की सामने लेकर आई है उसमें उन्होंने यंगस्टर्स पे बहुत ज्यादा इन्वेस्ट किया है और उस पर भी सांघा का नाम है। तो ऐसा नहीं है कि ये खिलाड़ी अभी तैयार नहीं है उस लिहाज से, लेकिन जिस तरह की परफॉर्मेंस BBL में रही, जिस तरह से सेलेक्टर्स को इंप्रेस किया, I think बहुत जल्दी आप देखेंगे कि भारतीय मूल का एक और खिलाड़ी जिसका जिसका सफर जो है वो संघर्ष से भरा रहा है, उस खिलाड़ी ने जगह बना ली है ऑस्ट्रेलियाई दल में। उम्मीद करते हैं जल्दी प्लेइंग इलेवन में खेलते देखने को मिलेंगे हमें। और फिर ऐसे खिलाड़ी जो कि australia में आ जाएं, ऐसे खिलाड़ी जिनका BBL में दमदार प्रदर्शन रहा, वो आईपीएल की कसौटी से भी बहुत दूर नहीं रहते हैं। तो हो सकता है हू नोज़ कि अगले साल जो इस बार का आईपीएल होगा वो मेगा ऑक्शन के साथ आएगा जो अगले साल शुरू होगा, तो उसमें क्या पता इनका नाम हो और किसी आईपीएल टीम से भी आप इन्हें खेलता हुआ देखें। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।